रादे रादे दोस्तों मैं गौरप सर्मा फिर से आपके साथ देवों के देव महादेव उनका वह पवित्र स्थान जहां विज्ञानिक विज्ञान दोनों फेल हो गए कैलास परवत जो निवास स्थान है देवों के देव महादेव का जहां पर आज तक कोई भी व्यक्ति नहीं पहुंच सका बैसे तो विस्व की सबसे उची चोटी माउंट एवरेश्ट की है जहां पर आज तक साथ हजार से जादा लोग जा चुके हैं लेकिन क्या कारण है उससे बहुत छोटे कैलास परवत पर आज तक एक भी व्यक्ति नहीं जा सका ऐसा नहीं कि वहां तक जाने के लिए किसी ने कोशिस नहीं की कैलास परवत पर जाने के लिए बहुत लोगे ने बहुत कोशिस की लेकिन सब फेल हो गए लेकिन कैलास परवत पर चड़ते हुए लोगों के साथ कुछ ऐसी गटनाएं हुई जिससे लोगों के ओस उड़ गए कैलास परवत पर चड़ने वाले लोगों का कहना है कि वहाँ परवत की चड़ाई करने के बाद लोगों का समय बहुत जल्दी से बढ़ता है और उनके बाल और हाथ के नखुन बहुत स्कूट से बढ़ते हैं और इसके बाद वहाँ पर हमारा कोई भी अंत्रकाम नहीं करता और दिसा ब्रमित भी होती है और अगर हम ज़्यादा कोशिस करते हैं तो कोई हमें आवाज दिलाता है कि मिर्त्यूत बहुत ही निकट है जिस कारण लोग बापस आजाते हैं बहुत से बैज्ञानिक और नासा ने अपनी खोज से यह निसकर से निकाला कि यह वह इस्तान है यहां बिज्ञान खेल है और उन लोगों ने इसे धर्ती का केंद्र माना वह कहते हैं कि निश्चत ही यहाँ पर कोई ऐसी सक्ती है जो बहुत ही सक्ती साली है और जिसके सामने बैज्ञानिक कुछ भी नहीं है उनका कहना है कि यह कोई प्राकृतिक परवत नहीं है कि इसका निर्मान किसी प्राकृतिक सक्ती में किया है और इस परवत के चार मुखें जो की चारों दिसाओं का प्रतिनिद्व करते हैं हमारे वेदों में रामायर महावरत में भी केलास परवत का वर्णन है हम आज भी मानसरोवर यात्रा करते हैं तो देखते हैं कि केलास परवत पर दो ज्धिले वह रही हैं एक ध्रम्मद्वार जो की सुर्य की आकार की एक पवित्र जील है जिसे की हम मान सरोवर कहते हैं और दूसरी राष्चत जील जो की चंद्रमा के आकार की है बैग्यानिकों ने यही भी माना है कि इन जीलों का निर्मान किया गया है जब हम मान सरोबर से दक्षर दिसा में देखते हैं तो वहाँ पे हमें स्वास्तिक का निसान दिखाई देता है जिसमें कि बेग्यानिक आज तक उसका पता नहीं लगा पाए कि वे स्वास्तिक कैसे बना और बैज्ञानिक आज तक यह भी पता नहीं लगा पाए कि जब मानसरोवर में बरफ पे गलती है तो डमरू और ओम की धुनी कहां से उत्पन्न होती है जिसे की हम साफ सुन सकते हैं तो बोलिये रादे रादे अगर आपको हमारी यह जानकरी अच्छी लगी हो तो आप इस जानकरी को आगे भी सेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिकुल ना भूलें बोलिये रादे रादे